Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, कर्नाटका स्टेट के second round counseling का शेड्यूल जारी हो चुका है। जैसे ही आप इसकी वेबसाइट पर विजिट करेंगे तो इसके शेड्यूल को डाउनलोड करने के बाद में इसमें कुछ रूलिंग्स दिए गए हैं, कैसे आपने ऑप्शन एंट्री करना है और उसके बाद में इसका शेड्यूल दिया गया है। तो इस बार जो इसके शेड्यूल में चेंज हुआ है, बहुत बड़ा चेंज ये हुआ है कि second round और first round से पहले कर्नाटका स्टेट में मॉक अलॉटमेंट जारी किया जाता है। यानी कि मॉक अलॉटमेंट रिजल्ट का मतलब ये होता है कि कौन से स्टूडेंट को कौन सी seat मिल रही है, कौन से कैंडिडेट को कौन सी seat मिल रही है, ये उसको मालूम चल जाता है उस मॉक अलॉटमेंट में। उसके बाद में वो अपने डिजायर्ड कॉलेज के लिए ऑप्शन एंट्री चेंज कर सकता है, ऊपर नीचे कर सकता है कॉलेजों की कि कौन सी रैंक पर कौन सी कॉलेज जा रही है, उसके अकॉर्डिंग वो उसमें चेंज कर सकता है। तो first round में तो कर्नाटका स्टेट के लिए मॉक अलॉटमेंट जारी हुआ था, लेकिन second round में इसका कोई शेड्यूल नहीं दिया गया है मॉक अलॉटमेंट का। मॉक अलॉटमेंट से स्टूडेंट को काफ़ी काफ़ी हेल्प मिलती है। हेल्प ये मिलती है कि उसको पहले पता लग जाता है अलॉटमेंट से पहले कि मेरे को कौन सी कॉलेज अलॉट होने वाली है, तो उसके अकॉर्डिंग वो कॉलेज को चेंज कर सकता है। अगर उसको लग रहा है कि ये कॉलेज ठीक नहीं है जो मेरे को अलॉट हो रही है, तो मॉक अलॉटमेंट के बाद में वो ऑप्शन चेंज कर सकता है, इन चॉइसें अपने चेंज कर सकता है। लेकिन इस बार second round में मॉक अलॉटमेंट का ऑप्शन हटा दिया है, फाइनल अलॉटमेंट ही होगा। तो इसमें seat मैट्रिक्स आ जाएगा फोर्थ मार्च ट्वेंटी टू शाम चार बजे, यानी कि दोपहर चार बजे बाद में इसका seat मैट्रिक्स आ जाएगा। इसके बाद में आप ऑप्शन को रीअरेंजमेंट कर सकते हैं, मॉडिफाई कर सकते हैं, डिलीट कर सकते हैं, रीऑर्डर कर सकते हैं। तो ये कर सकते हैं आप सेवंथ मार्च ट्वेंटी टू शाम तीन बजे तक। इसके बाद में second round का seat अलॉटमेंट होगा एट्थ मार्च ट्वेंटी टू शाम छह बजे तक, शाम को छह बजे तक अलॉटमेंट आ जाएगा। इसके बाद में fees का पेमेंट कर सकते हैं इलेवेंथ मार्च ट्वेंटी टू तक। कर्नाटका स्टेट में second round में seat अलॉट हो जाने के बाद आपको ऑनलाइन fees का पेमेंट करना है और वो पेमेंट करने के बाद फिर आपको केईए ऑफिस मल्लेश्वरम में डॉक्यूमेंट्स डिपॉजिट करना है। तो वो डॉक्यूमेंट्स डिपॉजिट की डेट है वो नाइन्थ, टेंथ, इलेवेंथ और ट्वेल्थ मार्च ट्वेंटी टू रखी गई है। यानी कि इन डेट्स को आप केईए ऑफिस पहुंच करके अपने डॉक्यूमेंट्स वहां से वहां पर डिपॉजिट करने हैं। जैसे ही आप डॉक्यूमेंट्स डिपॉजिट करेंगे तो आपका अलॉटमेंट लेटर जारी हो जाएगा और वो अलॉटमेंट लेटर लेकर के आपको कॉलेज में रिपोर्ट करनी है। जो कॉलेज में रिपोर्टिंग की लास्ट डेट रहेगी वो थर्टीन मार्च ट्वेंटी टू शाम साढ़े पाँच बजे से पहले पहले रहेगी, तब तक आपने रिपोर्ट करनी है कॉलेज में।
तो ये कर्नाटका स्टेट का second राउंड का शेड्यूल है और इसमें जो चेंजेज हुआ है इस बार उसके बारे में मैंने आपको बता दिया है। इसके बारे में जो भी अपडेट मिलेगी मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।